Hello good evening mechanical वालों, कैसे हैं आप सभी लोग? तो चलिए मैं राहुल मिश्रा आप सभी का वेलकम करता हूं आपके अपने सुपर कोचिंग टेस्टबुक में। तो चलिए डियर यहाँ पर शुरू करेंगे बार्क की क्लास और करेंगे बीईएमएल के लिए खास क्लास यहाँ पर करने वाले हैं। तो सब लोग फटाफट सेशन में जल्दी जल्दी जुड़ जाइए, क्लास की शुरुआत करेंगे और अपनी क्लास होने वाली है बहुत ही इंपॉर्टेंट। यहाँ पर हम बीईएल और बीईएमएल दो लाइक बार्क और बीईएमएल दोनों के क्वेश्चन यहाँ पर कवर करेंगे। Pavitra ji good afternoon, good evening, welcome to session. चलिए डियर तो शुरू करते हैं आज का सिलसिला क्वेश्चंस का और यहाँ पर आ, बार्क और बीईएमएल दोनों के क्वेश्चन हम कर रहे हैं खास, ठीक है। और डियर आपको SSC JE ME CBT two का पूरा बैच मिल रहा है बहुत ही मार्जिनल प्राइस पर। आपको सीबीटी टू के बैच में पूरा लाइव बूस्टर लाइव बैच मिल रहा है जिसमें आपको डेली प्रैक्टिस सेशन मिलेंगे, वही क्वेश्चन आपको मिलेंगे जो कि सीबीटी टू में एक्सपेक्टेड है। सीबीटी टू के पैटर्न पर आपके डिजाइन है। सीबीटी टू आपका जो है वो नवंबर में एक्सपेक्टेड है, तो कहीं ना कहीं आपका जो रिजल्ट है वो भी चार पांच नवंबर से पहले ही आ जाएगा। तो आपको तैयारी के लिए ऑलमोस्ट एक ही महीना मिलेगा, तो तैयारी को जबरदस्त रखिए ताकि एग्जाम में कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। हमारा बैच बेटा ये अठारह अक्टूबर से स्टार्ट हो चुका है, हो चुका है और कंटिन्यूअस चल रहा है, तो आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। कोड अगर आपको लगाना है, अगर आप डिस्काउंट चाहते हैं तो आपको आर मिश्रा कोड लगाना है। आर मिश्रा कोड लगा के टेस्टबुक की वेबसाइट पर जाकर आप इसको परचेज कर सकते हैं या फिर ऐप डाउनलोड करके आप इसको परचेज कर सकते हैं, ठीक है। <coughs> चलिए तो पहला क्वेश्चन लेते हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर। वेरी गुड, क्या बात क्या बात क्या बात, तुम भी आ गए, हो गया भंडारे का डिस्कशन? हम्म भंडारे का डिस्कशन हो गया। चलिए वेरी गुड डियर, बहुत बढ़िया, आंसर करिए। Very good. If the relative motion between the two link is pure sliding, अगर दो लिंक के बीच की बेटा रिलेटिव मोशन क्या है, प्योर स्लाइडिंग है। अगर दो लिंक के बीच की बेटा रिलेटिव मोशन क्या है, प्योर स्लाइडिंग है, then the relative instantaneous centre is, बताइए तो रिलेटिव इंस्टेंटेनियस सेंटर कहां होगा, बताइए बेटा इसका आंसर क्या आएगा, जल्दी जल्दी बताइए। ओके, तो बेटा अगर दो लिंक के बीच की रिलेटिव मोशन प्योर स्लाइडिंग है, जैसे मान लीजिए एक लिंक ये है, link number one, this is link number one and this is link number two, इनके बीच की बेटा मोशन प्योर स्लाइडिंग है, यानी कि इधर जा रहा है लिंक। इसमें कोई भी दो पॉइंट ले लो, एक पॉइंट यहां ले लो, एक पॉइंट यहां ले लो। अगर बेटा ये इधर जाएगा तो ये पॉइंट इधर जाएगा और ये पॉइंट भी इधर जाएगा। इन दोनों पॉइंट पर एक का आप इन दोनों पॉइंट पर लाइक का एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करो, ये परपेंडिकुलर कहां मीट करेंगे, इनफाइनाइट पे। तो इनका जो आईसी है वो कहां जाएगा, इनफाइनाइट पे, लेकिन parallel to the perpendicular to the direction of rotation. So at the infinity on a line perpendicular to the direction of sliding. तो ऑप्शन सी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पे आ जाइए फटाफट फटाफट फटाफट। गुड इवनिंग डियर, वेलकम, सभी का वेलकम है सेशन में। जल्दी जल्दी आंसर करेंगे।
हाँ रोशन जी मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कराऊंगा, टेंशन मत लीजिए, अभी तो स्टार्टिंग है डियर, अभी तो शुरुआत है। इब्तदाए इश्क है रोता है क्या, आगे आगे देख होता है क्या। हाँ बीएचएल का नोटिफिकेशन भी आ गया है बेटा, मैं आपको बता दूंगा बीएचएल का नोटिफिकेशन किसी ने ग्रुप में डाला है, रचित ने शायद डाला है, तो you can check, you join my Telegram channel Rahul Mishra sir Testbook and you can check the full notification there. What kind of motion will the crank and slotted lever uh, mechanism produce? बेटा crank and slotted lever mechanism किस चीज को uh, कैसी मोशन को प्रोड्यूस करता है? Crank and slotted lever mechanism किस मोशन को प्रोड्यूस करता है? तो आप देखिएगा, बहुत बढ़िया, bill translating motion, but it's not translating, it is oscillating. Oscillate मतलब इधर उधर करना, ऑसिलेट करना यानी कि ऐसे ऐसे मूव करना, टू एंड फ्रो मोशन करना, ऑसिलेशन करना, अपनी मीन पोजीशन के दोनों तरफ मूव करना, that is called oscillation. So this is oscillation. Crank and slotted यानी कि ऐसा आपका कनेक्टिंग रॉड होता है बेटा, जो कि ये फिक्स होता है, इसी कनेक्टिंग रॉड में आपका क्या लगा होता है, एक आपका स्लॉटेड लीवर लगा होता है, ऐसे यहाँ पर टर्निंग पेयर बनाता हुआ इस स्लॉटेड लीवर से कनेक्ट होता है आपका एक, यहाँ पर स्लॉटेड लीवर में एक स्लाइडर होता है, ये स्लाइडर आपका क्रैंक पे जाता है। तो यहाँ पर कितने लिंक है देखिए, यहाँ पर बेटा लिंक नंबर वन ये है, लिंक नंबर टू मान लीजिए ये है, लिंक नंबर थ्री मान लीजिए ये है, लिंक नंबर फोर ये है। तो इसमें चार लिंक हैं और एक दो तीन टर्निंग पेयर और एक स्लाइडिंग पेयर। तो क्या है, सिंगल स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म है। इसी को यूज किया जाता है किसमें, शेपर में। ध्यान रखिएगा बेटा, जो शेपर होता है ना, उसमें अब जो मैं पार्ट लगाने जा रहा हूं वो मैकेनिज्म का पार्ट नहीं है, वो मशीन का पार्ट है। अगर आपसे कोई बोले कि देखिए शेपर में, अगर आपसे कोई बोले कि यार शेपर तो ऐसा होता है, इसमें कितने लिंक होते हैं, तो बेटा आप लिंक सिर्फ पीले वाले काउंट करेंगे, only yellow one, because this is the mechanism. इस मैकेनिज्म को देखिए, मैकेनिज्म और मशीन में क्या फर्क होता है, जब आप मैकेनिज्म को प्रैक्टिकल में यूटिलाइज करते हैं तो वो मशीन बन जाती है। तो इसी मैकेनिज्म का यूटिलाइजेशन करके मशीन बना गया है। ये बेटा आपका रैम है और यहाँ पर आपका ये टूल है और ये आपका वर्क पीस है। इसमें वर्क पीस जो होता है वो स्टेशनरी होता है, टूल मूव कर रहा होता है। किसको वेलोसिटी देते हैं, टूल को वेलोसिटी देते हैं। तो क्या आ जाएगा, ऑसिलेटिंग मोशन करेगा। क्या करेगा बेटा, ऑसिलेशन करेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट पे आ जाते हैं, <coughs> ऑसिलेशन। नेक्स्ट, चलिए इसका आंसर करते हैं, एक सेकंड मुझे दीजिएगा, आप आंसर करिए। चलिए अब nice. Which of the following is true for a crank rocker mechanism? तो क्रैंक और रॉकर मैकेनिज्म के लिए बच्चे कौन सा सही है बताइए। क्रैंक और रॉकर मैकेनिज्म के लिए कौन सा सही है? Which is true for crank and rocker, crank and rocker, crank and rocker, crank and rocker के लिए कौन सा सही है? कुछ जी वन बोल रहे हैं, धामू पटेल साहब डी बोल रहे हैं, और कोई है जो वन या डी या बी या सी बोले, बताइए फास्ट।
गुड वन। बड़ा देखिए इनमें से कौन सा क्रैंक एंड रॉकर के लिए फिक्स है? <clears throat> सही है। One link connected to fix link oscillate while the other has full rotation. एक लिंक, ध्यान से देखिए बेटा, crank and slotted, crank and rocker mechanism, एक क्रैंक एक रॉकर। क्रैंक मतलब किसी भी मैकेनिज्म का वो लिंक जो फुल रोटेशन करता है, फुल रोटेशन का मतलब 360 डिग्री। जो भी लिंक 360 डिग्री नाच जाता है उसे बोलते हैं क्रैंक। जो लिंक 360 से कम रोटेट करता है, भले ही वो 359.9 करे, उसे हम बोलते हैं रॉकर। और उस रोटेशन को हम बोलते हैं पार्शियल रोटेशन यानी कि ऑसिलेशन। 359.9 को भी हम ऑसिलेशन बोलेंगे, पार्शियल रोटेशन बोलेंगे, फुल रोटेशन मतलब 360। तो एक लिंक मान लीजिए फिक्स है यहां पर, ठीक है, इसके बाद एक लिंक जो है बेटा देखिए, one link connected to the fix link oscillate, एक लिंक ऑसिलेट करेगा यानी कि पार्शियल रोटेशन करेगा, और एक लिंक जो होगा बेटा वो क्या करेगा आपका फुल रोटेशन करेगा। मान लीजिए ये लिंक आपका ऑसिलेट कर रहा है, ये लिंक आपका ऑसिलेट कर रहा है, and this link is making full rotation. इसको बोलते हैं क्रैंक एंड रॉकर मैकेनिज्म। क्या बोलते हैं? Crank and rocker mechanism. ये कब मिलता है? जब शॉर्टेस्ट के बगल वाला लिंक फिक्स होता है, ठीक है ना। अगर शॉर्टेस्ट वाला लिंक फिक्स होगा तो आपको क्या मिलेगा? डबल क्रैंक मैकेनिज्म, ठीक। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Good. Which terms defines the coefficient of fluctuation of speed of flywheel in terms of angular speed? इनमें से बेटा कौन सा ऐसा टर्म है जो फ्लाईव्हील की स्पीड को दर्शाता है in terms of angular speed? Angular speed के टर्म्स में कौन सा इनमें से फ्लाईव्हील की स्पीड को दर्शाता है, दिखाता है? फ्लक्चुएशन ऑफ स्पीड जो होता है, देखिए जब भी बेटा स्पीड का फ्लक्चुएशन होगा किसके रिस्पेक्ट में होगा? हमेशा मीन स्पीड के। जब भी कोई चीज फ्लक्चुएट करेगी तो किसके रिस्पेक्ट में करेगी? मीन के रिस्पेक्ट में। जैसे मान लीजिए आपसे कोई बोले कि मीन स्पीड हमारी कितनी है, 20 है। मीन स्पीड हमारी बेटा कितनी है, 20 आरपीएम। उससे ऊपर 2 आरपीएम, नीचे 3 आरपीएम, यानी कि 2 ऊपर और 3 नीचे। सो फ्लक्चुएशन किसके रिस्पेक्ट में होगा? मीन स्पीड के रिस्पेक्ट में, यानी कि स्पीड का variation n1 minus n2 with respect to mean speed. तो क्या निकालेंगे बेटा? Coefficient of fluctuation of speed कैसे निकालेंगे? स्पीड का variation n1 minus n2 divided by n। n क्या होगा? Mean speed. So what is n? It is mean speed. और बेटा मीन स्पीड क्या होती है? देखिए n1 माइनस n2 और मीन क्या हो जाएगा? n1 plus n2 by two, तो 2 चला जाएगा ऊपर और नीचे रह जाएगा n1 प्लस n2। अगर आप इसे ओमेगा के फॉर्म में भी लिखेंगे तब भी यही आएगा, क्योंकि देखिए ओमेगा के फॉर्म में अगर आप लिखेंगे तो ओमेगा क्या होता है? Two pi n by sixty. तो अगर n को आप ओमेगा के फॉर्म में लिखेंगे क्या आ जाएगा? Sixty by sixty omega by two pi. तो हर जगह से वो कट जाएगा, हर जगह से सिक्सटी बाई टू पाई, यहाँ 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 से कट जाएगा, ओमेगा के फॉर्म में आ जाएगा। तो तब भी आपकी वही क्वेश्चन आ जानी है, यानी कि ऑप्शन 1 ही करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। गुड वन। नेक्स्ट, चलिए नेक्स्ट बात है। ओके।
इस क्वेश्चन का आंसर बताइए फास्ट सभी लोग। Which of the following is correct for the train value of the gear train? बेटा गियर ट्रेन की ट्रेन वैल्यू के लिए कौन सा सही है? इस क्वेश्चन में कंफ्यूज मत होइए, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर स्पीड रेशियो क्या होता है, ट्रेन वैल्यू क्या होती है, स्पीड रेशियो को कैसे लिखते हैं टीथ के फॉर्म में, ट्रेन वैल्यू को कैसे लिखते हैं टीथ के फॉर्म में। बेटा आपको मैंने इसके लिए एक बहुत ही शॉर्टकट ट्रिक बताया है जिससे आपका कभी कोई कंफ्यूजन नहीं होता है। जब भी बेटा आपको देखिए हमेशा आपको लिखना है, मान लीजिए स्पीड रेशियो, आपको लिखना है स्पीड रेशियो ऑफ ट्रेन, तो आप मुझे बताइए ट्रेन का जो स्पीड रेशियो होता है, आप मुझे बताइए कि ट्रेन की स्पीड को कंट्रोल कौन करता है, ड्राइवर। तो स्पीड रेशियो अगर आप लिखना है तो क्या लिखेंगे, स्पीड ऑफ ड्राइवर, यानी कि omega of main driver divided by omega of main driven. देखिए ट्रेन की बेटा, देखिए ट्रेन जो है ना, ट्रेन उसकी स्पीड को कंट्रोल कौन करता है, ड्राइवर, यानी कि स्पीड रेशियो को मेंटेन कौन करता है, ड्राइवर, तो ड्राइवर ऊपर रहेगा, यानी कि omega of driver upon omega of driven, ये होगा ट्रेन की जो गियर ट्रेन है उसका स्पीड रेशियो। यानी कि इसको आप लिख सकते हैं number of teeth on driven divided by number of teeth on driver, अगर ये आपकी सिंपल गियर ट्रेन है। उल्टा, अब बेटा देखिए इसका उल्टा, स्पीड रेशियो का उल्टा, one upon speed ratio, one upon speed ratio क्या हो जाता है, train value. One upon speed ratio क्या हो जाता है, ट्रेन वैल्यू। <clears throat> तो ट्रेन वैल्यू हो जाएगी वन अपॉन स्पीड रेशियो, यानी कि speed of driven upon speed of driver, ठीक है ना। तो ये आ जाएगा बेटा, गुड। चलिए नेक्स्ट बात है, barc के इंटरव्यू के लिए बेटा अगर आप चाहते हैं सब्जेक्ट अच्छे से पढ़ना तो आप IC engine power plant production specially lathe वगैरह थोड़ा सा सही से पढ़ लीजिए, सोम का एस एफ बी एम ये सब पढ़ लीजिए, टॉर्शन बेंडिंग पढ़ लीजिए, <coughs> फ्लूइड मैकेनिक्स में बर्नौली, पास्कल्स ये सब पढ़ लीजिए, ये सब इंपॉर्टेंट है। अब देखिए एक गवर्नर है जिसका जो कंट्रोलिंग फोर्स का रिलेशन है वो एफ सी बराबर क्या है बेटा, A R plus B. F C आपका क्या है, ए आर प्लस बी। तो यहां पर आपका जो कंट्रोलिंग फोर्स है वो ए आर प्लस बी होने वाला है, ठीक है। इसमें पूछा है कि गवर्नर आपका कौन सा गवर्नर है, क्या वो स्टेबल है, क्या वो अनस्टेबल है, या फिर वो आइसोक्रोनस है। तो देखिए बेटा तीनों गवर्नर मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत ही सिंपल तरीका। जब भी आपको आइसोक्रोनिज्म पहचाननी है या स्टेबिलिटी अनस्टेबिलिटी पहचाननी है, आप एफ सी वर्सेस ग्राफ are का ग्राफ बनाइए, कंट्रोलिंग फोर्स और रेडियस का ग्राफ बनाइए। देखिए बेटा यहाँ पर तीन कर्व मैं आपको दिखा रहा हूँ, एक कर्व आपका ये है ग्रीन वाला, एक कर्व आपका ये है ग्रीन वाला, और एक कर्व आपका ये है ग्रीन वाला, ठीक है। इन तीनों की क्वेश्चन जरा मैं आपको दिखा देता हूं, ध्यान से देखिएगा। ये बेटा जो कर्व है एफ सी, ये वाला जो कर्व है, देखिए यहां पर इंटरसेप्ट कितने का है, प्लस सी का, पॉजिटिव इंटरसेप्ट है, तो ये कौन सा कर्व है, y is equal to m x plus c, यानी कि ए आर प्लस बी। ये बेटा कौन सा कर्व है, ए आर प्लस बी। ये कौन सा कर्व है, y is equal to a r, यानी कि y is equal to m x. और ये कौन सा कर्व है, y is equal to m x plus c, m x minus c, यानी कि ए आर माइनस बी वाला कर्व है। अब बेटा क्या करना है आपको, बस ये आपकी जो तीनों लाइन है इसे बोलते हैं कंट्रोलिंग फोर्स लाइन। अब आप क्या करिए, ओरिजिन से <clears throat> ओरिजिन से बेटा क्या करिए, एक लाइन इस पर ड्रॉ करिए व्हाइट वाली। इस व्हाइट वाली लाइन को हम क्या बोलते हैं बेटा, स्पीड लाइन। व्हाइट वाली लाइन को हम बोलते हैं स्पीड लाइन। अगर स्पीड लाइन का स्लोप ज्यादा है तो गवर्नर अनस्टेबल है, अगर स्पीड लाइन का स्लोप कम है तो गवर्नर स्टेबल है, अगर स्पीड लाइन का स्लोप कंट्रोलिंग फोर्स लाइन के बराबर है तो गवर्नर आइसोक्रोनस है। देखिए अब इसी को ओरिजिन से हमने ड्रॉ किया स्पीड लाइन यहां पर। अब यहां पर देखिए स्पीड लाइन का स्लोप कम है तो ये गवर् ग्रीन वाली लाइन का स्लोप ज्यादा है, यानी कि कंट्रोलिंग फोर्स का स्लोप ज्यादा है, तो ये गवर्नर स्टेबल हो गया। यहां पर स्पीड लाइन का स्लोप ज्यादा है, कंट्रोलिंग फोर्स का स्लोप कम है, तो ये अनस्टेबल हो गया। और यहां पर ड्रॉ करोगे तो दोनों का स्लोप बराबर आ जाएगा, यानी कि ये आइसोक्रोनिज्म वाली कंडीशन हो गई। तो ये जो क्वेश्चन है वो क्या है, F C equal to A R plus P है। <coughs> Kuldeep ji good evening, <coughs> Dilip good evening. Next, एक एयरक्राफ्ट है बेटा, is in its take off roll. एक एयरक्राफ्ट एक एयरक्राफ्ट है जो टेक ऑफ होने वाला है, ठीक है, at sea level with ambient temperature at 18 degree Celsius, यानी कि एयरक्राफ्ट जहां पे एयरक्राफ्ट जो है वो जहां से उठ रहा है रोल का, यानी कि जहां से टेक ऑफ कर रहा है वहां का एम्बिएंट टेम्परेचर है 18 degree Celsius. What is the approximate speed of the aircraft if the temperature measured by a probe at the exit of the engine diffuser is 36 degree Celsius? Assume air stagnation at diffuser outlet at and CP of air is 1.0 kilojoule per kg Kelvin. बोला है कि assume assuming air stagnation at diffuser outlet, diffuser का जो आउटलेट है वहां पे मानिए कि एयर जो है बेटा वो स्टैग्नेंट है। ये डिफ्यूजर है, ये इसका आउटलेट है और ये है बेटा इसका इनलेट। स्टैग्नेंट है यानी कि वेलोसिटी क्लोज टू जीरो है। अगर एयर स्टैग्नेंट है यानी कि वेलोसिटी क्लोज टू बेटा क्या है, जीरो है, इसी को बोलते हैं स्टैग्नेंट। स्टैग्नेंट मतलब होता है कोई फ्लूइड स्टैग्नेंट है यानी कि स्टैग्नेशन पॉइंट है, यानी कि वेलोसिटी उसकी क्लोज टू जीरो है, ठीक है। अब यहां पर बोला है कि एग्जिट ऑफ डिफ्यूजर, डिफ्यूजर के एग्जिट पर यानी कि T2 जो है वो बेटा कितना है, 36 डिग्री सेल्सियस, 36 डिग्री सेल्सियस है। T2 कितना है, 36 डिग्री सेल्सियस T2 है यहाँ पर। और एंट्री पर बेटा जो है वो कितना है, 18 डिग्री सेल्सियस। और देखिए 18, जब डिफ्यूजर के एंट्री पर फ्लूइड आता है, एयर आती है, तो उसमें काइनेटिक एनर्जी होती है, पोटेंशियल एनर्जी होती है, ये सब होता है। बट डिफ्यूजर है तो डिफ्यूजर का देखिए इनलेट और एग्जिट लगभग सेम हाइट पर होते हैं, तो हम पोटेंशियल एनर्जी को नेग्लेक्ट मान लेते हैं, ठीक है। अब डिफ्यूजर बेटा चूंकि आपका इंसुलेटेड होता है तो हीट ट्रांसफर भी यहाँ पर जीरो हो जाएगा। डिफ्यूजर से कोई वर्क नहीं होता तो वर्क ट्रांसफर भी जीरो होता है। तो देखिए यहाँ पर इनलेट की एंथैल्पी बेटा H1 है और वेलोसिटी इनलेट पर C1 है, एग्जिट पर एंथैल्पी H2 है और वेलोसिटी C2 है जो कि जीरो दिया हुआ है क्वेश्चन में, क्योंकि स्टैग्नेंट कंडीशन दिया हुआ है। तो दोनों के बीच में आप स्टेडी फ्लो एनर्जी क्वेश्चन लगा दीजिए। कैसे निकालेंगे, H1 plus C1 square by two is equal to H2 plus C2 square by two. But यहाँ पर देखिए जो C2 square है वो जीरो हो जाएगा क्योंकि एग्जिट वेलोसिटी कितना दिया है, जीरो दिया है। बहुत ध्यान से समझना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए बेटा, चूंकि एच, एच ये क्या है, एन एयरक्राफ्ट, यहाँ पर जो फ्लूइड दिया है वो क्या दिया है, क्या दिया है, क्या दिया है, एयर, एम्बिएंट टेम्परेचर, एम्बिएंट यानी कि एटमॉस्फेरिक एयर का टेम्परेचर 18 डिग्री है, यानी कि एयर है। और एयर के लिए आपको पता है कि एच बराबर क्या होता है बेटा, सीपीटी। एच बराबर क्या होता है, सीपीटी। थर्मोडायनेमिक्स में आपको पता है कि आइडियल गैस के लिए एच बराबर होता है सीपीटी, यानी कि यहां मैं लिखूंगा CP T1 plus C1 square by two is equal to CP T2। लिख दिया। अब जरा ध्यान से देखो, सीपी बेटा कितना है, one kilo joule, one kilo joule का मतलब वन थाउजेंड, सीपी है वन थाउजेंड और टी वन बेटा कितना है eighteen plus C one square by two plus C one square by two is equal to कितना आ जाएगा, सीपी बेटा कितना है वन थाउजेंड इंटू टी टू कितना है थर्टी सिक्स। अब यहां से आपको सी वन निकालना है, सी वन आप निकाल लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा one eighty nine metre per second. C one कितना आ जाएगा आपका one eighty nine metre per second, यानी कि डिफ्यूजर के एंट्री पर जो एयर है, जहां का टेम्परेचर 18 डिग्री सेल्सियस है, वहां की जो वेलोसिटी है वो 189 मीटर पर सेकंड है। ठीक है बेटा, नहीं बेटा, ना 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 ना, सी नहीं आएगा, सी नहीं आएगा बच्चे, it is, it is <laughs> नहीं नहीं नहीं, सी नहीं आएगा। आपने जैसे कैलकुलेट किया, आपने गलत कैलकुलेट किया। आपने क्या किया होगा, छत्तीस माइनस अठारह, अठारह आ गया इंटू दो छत्तीस कर दिया होगा, लेकिन आप भूल रहे हैं कि सीपी जो है वो किलो जूल में है। आप बेटा सीपी किलो जूल में है, आप सीपी को क्यों भूल रहे हैं, वो किलो जूल में है, CP is in kilo joule, so आपको वन थाउजेंड रखना है। आपने सिंपल किया होगा, सीपी को वन रख दिया, यहां पर आ गया थर्टी सिक्स माइनस एटीन यानी कि एटीन, एटीन इंटू टू थर्टी सिक्स हो गया, और सी वन बराबर हो गया अंडर रूट थर्टी सिक्स, छह आ गया। आंसर गलत है, क्यों? क्योंकि सीपी जो है वो किलो जूल में दिया हुआ है, तो आप ऐसे नहीं लगा सकते। ठीक है बच्चे, हाँ, तो आंसर आपका ठीक आ रहा था, बट चूंकि वन थाउजेंड है तो गड़बड़ है। तो आपका अंडर रूट छत्तीस हजार आएगा, अंडर रूट थर्टी सिक्स थाउजेंड आएगा जब आप इसको सॉल्व करेंगे, और थर्टी सिक्स थाउजेंड का जो अंडर रूट है वो one eighty nine point something हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, चलिए बेटा इसका आंसर करेंगे। बेटा देखिए, the problem with the steady flow energy equation यही है, अगर आपको ये नहीं पता कि C one square by two thousand कहाँ लिखना है और C one square by two कहाँ लिखना है, तो आप गड़बड़ गड़बड़ कर जाएंगे।
ठीक है ना। अगर आप, आपको भी कोई वैल्यू किलो जूल पर केजी में दिया है तो आपको C one square by two thousand लिखना पड़ेगा। जूल पर केजी में है तो C one square by two लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। The ratio of work required to compress fluid ideally to the actual work required to drive the compressor is known as, यानी कि एक कंप्रेसर आप चला रहे हैं तो कंप्रेसर में जो आइडियल वर्क रिक्वायर्ड है डिवाइडेड बाय जो एक्चुअल वर्क रिक्वायर्ड है, व्हाट इज दैट रेशियो, उसको बड़ा आप बोलते हैं isothermal efficiency. Very good, isothermal efficiency बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो आइसोथर्मल एफिशिएंसी, देखिए जो रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर है बेटा उसके लिए जो आइडियल कंप्रेशन प्रोसेस है that is nothing but isothermal compression. Isothermal compression में हमको सबसे मिनिमम वर्क देना पड़ता है, एडियाबैटिक कंप्रेशन में सबसे मैक्सिमम वर्क देना पड़ता है, लेकिन दोनों ही दोनों ही दुखदाई हैं। आइसोथर्मल कंप्रेशन बहुत ज्यादा एफिशिएंट है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि बहुत स्लो है, तो प्रैक्टिकल नहीं है। आइसोथर्मल कंप्रेशन बहुत ज्यादा एफिशिएंट है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि प्रैक्टिकल नहीं है, इसलिए हम आइसोथर्मल कंप्रेशन को फॉलो नहीं कर पाते। एडियाबैटिक कंप्रेशन फास्ट तो बहुत है, लेकिन प्रॉब्लम है कि वर्क बहुत ज्यादा खाएगा। आइसोथर्मल वर्क कम खा रहा है लेकिन बहुत स्लो है, फिजिबल नहीं है। एडियाबैटिक वर्क तो कम खा रहा है लेकिन वर्क ज्यादा खा रहा है लेकिन फास्ट बहुत है, फास्ट बहुत है ये फायदा है, लेकिन वर्क खा रहा है नुकसान है, ये भी फिजिबल नहीं है। यानी कि ये भी एक तरह से देखें तो प्रैक्टिकली ये भी नुकसानदायक है। तो दोनों के बीच में हम कंप्रोमाइज करते हैं, इसीलिए कंप्रेशन के लिए जो आइडियल प्रोसेस होता है वो होता है पॉलीट्रॉपिक। और इसीलिए जब भी हम कंप्रेसर की एफिशिएंसी पढ़ते हैं ना, वॉल्यूमेट्रिक, आपने देखा होगा one plus C minus C P two by P one to the power one by N. N क्यों पढ़ रहे हैं, क्यों पॉलीट्रॉपिक पढ़ रहे हैं? क्योंकि पॉलीट्रॉपिक जो है वो इकोनॉमिकल है। भाई सबसे इकोनॉमिकल तो आइसोथर्मल है, लेकिन वो प्रैक्टिकल नहीं है, इतना स्लो कंप्रेसर चल ही नहीं पाएगा। एडियाबैटिक बहुत फास्ट है, एडवांटेज है, लेकिन वर्क बहुत ज्यादा खा रहा है, डिसएडवांटेज है। तो दोनों के बीच का कहीं कंप्रोमाइज करेंगे, इसीलिए कंप्रेशन का जो बेटा आइडियल प्रोसेस होता है वो पॉलीट्रॉपिक होता है। तो यहां पर क्या आ जाएगा, isothermal efficiency. Ideal work upon actual work, इसे क्या बोलेंगे बेटा, आइसोथर्मल एफिशिएंसी, ठीक है ना। नेक्स्ट बात है, नहीं नहीं, no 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 Raj Raj uh, Raj बेटा एक बात समझिए कि अगर कंप्रेसर में आप कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस करेंगे तो आप कंप्रेस कैसे करेंगे? कंप्रेसर के एग्जिट पर आप चाहते हैं कि प्रेशर बढ़े। भाई हम कंप्रेसर क्यों यूज कर रहे हैं? आप अपने साइकिल में हवा भर रहे हैं तो पंप या कंप्रेसर यूज कर रहे हैं, एक तरह से वो भी रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर ही है। आप एयर को प्रेस कर रहे हैं ताकि आपके साइकिल के टायर में हवा जाए, तो हवा तभी जाएगी ना जब प्रेशर का डिफरेंस होगा। टायर में प्रेशर कम है, एग्जिट पर जब प्रेशर ज्यादा होगा पंप के तभी एयर जाएगी अंदर। तो आप चाहते हैं प्रेशर रेशियो बढ़े, तो कांस्टेंट प्रेशर पे कंप्रेशन आप कैसे कर सकते हैं? नहीं कर सकते। कंप्रेशन के लिए तीन प्रोसेस आइडियल हैं, या तो पॉलीट्रॉपिक ले लीजिए, या तो आइसोथर्मल, या तो एडियाबैटिक, ठीक है बेटा। चलिए वेरी गुड। तो यहां पर एक rotary compressor is driven by, बेटा एक रोटरी कंप्रेसर को नहीं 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 किसी रोटरी कंप्रेसर को बेटा या तो आप इंजन से ड्राइव कर सकते हैं या तो आप इलेक्ट्रिक मोटर से, इलेक्ट्रिक मोटर से भी ड्राइव कर सकते हैं, इंजन से भी ड्राइव कर सकते हैं। कैसे? इंजन से ड्राइव करते ही है ना, सुपर चार्जर इंजन से तो ड्राइव होता है, रोटरी कंप्रेसर लगा इंजन से ड्राइव होता है।
टर्बो चार्जर, सुपर चार्जर, ये सब किससे ड्राइव हो रहे हैं? सिर्फ टर्बो चार्जर तो नहीं, टर्बो चार्जर की खैर बात छोड़ दीजिए, लेकिन सुपर चार्जर किससे ड्राइव हो रहा है? इंजन से तो ड्राइव हो रहा है, ठीक है ना। इंजन मतलब ऐसा नहीं कि अब कंप्रेसर आप किससे चला रहे हैं, जो अब जब हम ब्रेटन साइकिल पढ़ते हैं तो कंप्रेसर को आप किससे चलाते हैं? टर्बाइन से। टर्बाइन के वर्क से आप कंप्रेसर को चला रहे हैं, तो टर्बाइन भी तो इंजन ही है। Engine is something which is producing work, that's it. तो या तो इलेक्ट्रिक मोटर से आप चला सकते हैं बेटा, या तो आप इंजन चला सकते हैं। इंजन मतलब टर्बाइन वगैरह कुछ भी। इंजन का मतलब हर वो चीज जो पावर दे रही है। पवित्र जी, ऑल प्रोसेस पे एक क्लास मतलब समझा नहीं मैं। असर्शन बेटा दिया है कि volumetric efficiency of reciprocating compressor with clearance is always less than 100। Volumetric efficiency of reciprocating compressor with clearance is always less than 100। Reason दिया है आपको, कारण दिया है कि air present in the clearance volume will expand before the intake conditions are reached and it occupies some volume of the cylinder. बताएं बेटा इसका आंसर क्या होगा? सोमजीत जी बोल रहे हैं ए होगा। Good evening Ravi, good evening. No dear, its answer is absolutely A. Answer इसका बेटा क्या है? एब्सोल्युटली ए। देखिए वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी किसी कंप्रेसर की 100% नहीं हो सकती क्योंकि उसमें प्रीवियस स्ट्रोक की कुछ गैसेस बची हुई हैं। अब समझिए एक चीज, यहां पर मान लीजिए कंप्रेसर है आपका, मान लीजिए रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर है, ये आपका टीडीसी है, क्या है बेटा? टीडीसी है, और ये आपका बीडीसी है। समझिए ये क्या है? टीडीसी है और ये आपका बीडीसी है, ठीक है। अब समझिए कि पिस्टन इसी के बीच में मूव कर पाएगा, यानी कि आपका जो पिस्टन है वो इन्हीं के बीच में मूव कर पाएगा, इससे ऊपर नहीं जा पाएगा, टीडीसी से आगे नहीं जा पाएगा। तो आप सोचिए कि यहां पर बेटा इनलेट वॉल्व है और यहां पर आपका एग्जिट वॉल्व है, ठीक है ना। अब यहां से एयर आई और एयर कंप्रेस हुई, और जब एयर को डिस्चार्ज होना था तो एयर एग्जिट वॉल्व से बाहर जाएगी, लेकिन जो एयर यहां बैठ जाएगी, जो एयर यहां पे ऑक्यूपाई करेगी, उसको तुम कैसे बाहर धक्का मार के निकालोगे बे? क्योंकि पिस्टन तो इसके आगे जाएगा ही नहीं, पिस्टन तो टीडीसी से आगे जाएगा ही नहीं। तो जो एयर क्लियरेंस वॉल्यूम में चली गई उसको तुम धक्का मार के बाहर कैसे निकालोगे? नहीं निकाल पाओगे। यानी कि 3 से 5% गैस हमेशा क्लियरेंस वॉल्यूम में बैठ जाती है, और ये जो गैस क्लियरेंस वॉल्यूम में बैठेगी ये एक्सपैंड करेगी। जब ये एक्सपैंड करेगी तो ये सिलेंडर का वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगी, और इसी वजह से अगली बार जो नया एयर फ्यूल मिक्सचर आएगा स्वेप्ट वॉल्यूम में, वो अपनी औकात से कम आएगा। अगर इसकी औकात 100 ml है तो 3 ml 5 ml तो पुरानी है, 95 ml ही नया आएगा, तो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी घट जाएगी। जब तक क्लियरेंस वॉल्यूम है तब तक वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी कभी 100% हो ही नहीं सकती। उसका कारण क्या है? क्योंकि गैस यहां पर बैठ रही है और एक्सपेंड करके यहां आ रही है। असर्शन भी सही है, रीजन भी सही है और एक्सप्लेन भी कर रहा है, ठीक है।
अब दूसरी बात यह है कि सर एक क्वेश्चन और पूछ सकते हैं कि सर क्या हम वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी को आ, क्या हम क्लियरेंस वॉल्यूम जीरो कर सकते हैं, क्या हम क्लियरेंस वॉल्यूम जीरो कर सकते हैं? दूसरी क्वेश्चन ये पूछते हैं कि क्या सर हम क्लियरेंस वॉल्यूम जीरो कर सकते हैं, क्लियरेंस वॉल्यूम जीरो कर सकते हैं? तो अगर हमने क्लियरेंस वॉल्यूम जीरो कर दिया तो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी 100% सर मजा आ जाएगा। कर क्लियरेंस वॉल्यूम जीरो करेगा, वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी 100% मिलेगी, लेकिन मजा क्या, नुकसान क्या होगा? पिस्टन जाएगा यहां पे और यहां पे जितने वॉल्व लगे हैं सबको तोड़ देगा, क्योंकि अब पिस्टन तो आजाद हो गया, अब तो पिस्टन सिलेंडर हेड तक जाएगा और यहां पर जितने वॉल्व लगे हैं सबको तोड़ देगा, तो डैमेज बहुत हो जाएगा, जितने की मुर्गी ना उतने का मसाला आ जाएगा, बहुत डैमेज हो जाएगा। इसलिए हम क्लियरेंस वॉल्यूम लगाते ही लगाते हैं, इंजन की भी सेफ्टी रहेगी, कंप्रेसर की भी सेफ्टी रहेगी। हाँ, वाल्व कहाँ लगाओगे? बिल्कुल सर्वे सर्वा नहीं शुभम, ऐसा कुछ नहीं है, आपने मेहनत किया है, आपको सफलता मिलेगी, टेंशन मत लीजिए। When a supersonic flow is admitted into a convergent convergent section, बेटा कन्वर्जेंट सेक्शन, जब एक supersonic flow supersonic flow convergent section में एंटर करेगा तो क्या होगा? यहां पे जो मैक नंबर है, जो मैक नंबर है यानी कि जो मैक नंबर है वो क्या है, वन से ज्यादा सुपरसोनिक फ्लो है। और अगर फ्लो सुपरसोनिक है तो जब ये कन्वर्जेंट पोर्शन में जाएगा तो क्या होगा? बी डिसिलरेट होगा। देखते हैं कैसे। एरिया और वेलोसिटी का रिलेशन निकालो। एरिया वेलोसिटी का रिलेशन बेटा क्या है, D A by A, D A by A is equal to D V by V into into Mach number का स्क्वायर माइनस वन। जब एयर एंटर कर रही है तो मैक नंबर एक से ज्यादा है, और अगर ये वैल्यू एक से ज्यादा है तो M square minus one positive. चूंकि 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 मैक नंबर एक से ज्यादा है तो एम स्क्वायर माइनस वन जो होगा वो पॉजिटिव होगा। ये वैल्यू हो गई positive, this value is positive, यानी कि area area is proportional to velocity. Area और वेलोसिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। एरिया घटेगा तो वेलोसिटी घटेगी, एरिया घटेगा वेलोसिटी घटेगी, और फ्लो क्या हो जाएगा, डिसीलरेट हो जाएगा, और मैक नंबर एक से कम हो जाएगा, सबसोनिक हो जाएगा। मैंने आपसे हमेशा बोला है कि कन्वर्जेंट सेक्शन में आपको कभी भी सुपरसोनिक फ्लो मिल ही नहीं सकता। अगर मिलता तो सीडी नोजल का लिए ड्राइव करते, सीडी नोजल का लिए पढ़ते, तो क्या मिलेगा, डिसीलरेट होगा फ्लो। नेक्स्ट।
बेटा ये कभी मत कहना कि एरिया कम होगा वेलोसिटी बढ़ जाएगी, ना ना ना, ये डिपेंड करेगा मैक नंबर पे, ये डिपेंड करेगा मैक नंबर पे। Good evening Deepa, good evening. बताइए बताइए फास्ट, जल्दी जल्दी। Which of the following toothed wheels do not come under the classification according to the position of teeth on the gear surface? बताएं बेटा जल्दी जल्दी आंसर फास्ट। कोई बात नहीं आदित्य, अगर आप तैयारी करें गवर्नमेंट जॉब की और आपने अचानक से कोई जॉब ज्वाइन कर ली है जो आपको बहुत हेक्टिक लग रही है, सो लीव दैट, बहुत आसान है, छोड़ दो। जो चीज दिक्कत करे उसको फेंक दो, खत्म, समूल विनाश कर दो उसका। चलो बेटा आंसर करिए। Which of the following toothed wheels do not come under the classification according to the position of the teeth on the gear surface? Gear surface के ऊपर जो टीथ का पोजीशन है उसके हिसाब से इनमें से कौन सा सही क्लासिफिकेशन नहीं है? बेटा देखिए, स्ट्रेट टीथ हो सकते हैं, इंक्लाइंड टीथ हो सकते हैं, कर्व टीथ हो सकते हैं, लेकिन नीदर इंटरसेक्टिंग नॉन पैरेलल ऐसे कोई टीथ नहीं होते। ये तो गियर की एक्सिस होती है, यानी कि शाफ्ट की axis, neither intersecting nor parallel. Hypoid gear लगा लो, वॉर्म गियर लगा लो, ये तो शाफ्ट की ओरिएंटेशन है, ओरिएंटेशन ऑफ द शाफ्ट। तो ये option according to the type of teeth classify नहीं है। कोई बात नहीं बेटा, वो जॉब कर रहे हैं, आपको पता है कि जॉब हेक्टिक है, तो कोई ढंग का आ, जो जॉब अगर आपकी आपको हेक्टिक लग रही है आप छोड़ दीजिए, कोई ढंग का like preparation strategy preparation strategy को ढंग से फॉलो करके सेट हो जाइए। आप भी कोई ढंग का सिलेबस देख के, ढंग का टॉपिक देख के और ढंग का मतलब जो भी आपकी जो भी आपको टीचर अच्छा लगे वट एवर, वो मैं नहीं बोलूँगा, वो आपकी मर्जी है, आप पढ़ लीजिए, कंटिन्यूसली पढ़ लीजिए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, बस कर यार, बस कर। ठीक है, वो अगर आपको कहते हैं ना कि अगर आपको संगम बनना है, अगर आपको संगम की तरह बनना है, संगम यानी कि इलाहाबाद में ये गंगा यमुना सरस्वती, तो तीनों नदियों का मेल जो है वो ज़रूरी है। तो कहीं ना कहीं मेल मिलाप सबसे ज़रूरी है। हर चीज़ का जब प्रॉपर समावेश होगा तभी आप ज़िंदगी में सक्सेसफुल हो पाएंगे।
किसी बड़े शायर ने कहा है, शायरी सुना दूं? किसी बड़े शायर ने कहा है कि उलझ कर तेरी जुल्फों से मैं यूं आबाद हो जाऊं, उलझ कर तेरी जुल्फों में मैं यूं आबाद हो जाऊं कि जैसे लखनऊ का मैं अमीनाबाद हो जाऊं, मैं यमुना की तरह तन्हा निहारूं ताज को कब तक, मैं यमुना की तरह तन्हा निहारूं ताज को कब तक, कोई गंगा मिले तो मैं इलाहाबाद हो जाऊं। ठीक है ना, तो आप भी अपनी गंगा खोजिए और अच्छे से आ, निखरिए। If the motion of any of the movable link result in the definite motion of the other, then the linkage is known as. Linkage is known as. Hmm. चलो चलो चलो, वाह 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 वाह, शुक्रिया शुक्रिया। चलो इसका आंसर करो। If the motion of any movable links, Kuldeep बेटा तुमको कोई टेंशन नहीं है। आप जैसे पूछ रहे हैं सर मेरा क्या होगा, मेरी तबीयत ठीक नहीं रही लग रही है, बेटा कोई दिक्कत नहीं है। जिंदगी का अंतिम समय चल रहा है, जब दिए को बुझना होता है तो फड़फड़ाता बहुत है, तो लास्ट लाइफ का अंतिम समय है, एंजॉय करो बेटा, कोई दिक्कत नहीं है। लाइफ में कितने दिन ही बचे हैं, हार्डली तुम्हारे पास कितने दिन बचे हैं, दो ढाई महीने, उसको एंजॉय करो बढ़िया से। अंतिम समय चल रहा है, दिया बुझने से पहले फड़फड़ाता है, तो ये फड़फड़ाहट है तुम्हारे अंदर, टेंशन मत लो। जहां भी जाओगे, जहां भी जाओगे, जिस भी योनि में पैदा होगे, लाइक अगर कीट बनोगे, कोरोना बन के पैदा हो जाओगे, चमगादड़ बन जाओगे, तो एंजॉय करोगे लाइफ को, टेंशन मत लो। चलो, if the motion of any movable link result in definite motion, यानी कि कोई लिंक अगर मूव कर रहा है उसकी वजह से दूसरा लिंक मूव कर रहा है, ऐसी ऐसी चेन को हम क्या बोलते हैं बेटा, मैकेनिज्म। ऐसे काइनेमेटिक अरेंजमेंट को हम क्या बोलते हैं, मैकेनिज्म बोलते हैं। नेक्स्ट, हम देते हैं ऐसा जवाब, हम देते हैं भाई। तुम तो बेटा गाने सुनो, दुनिया बनाने वाले क्या तेरे मन में समाई, तूने काहे को दुनिया बनाई, हम छोड़ चले हैं महफिल को, याद आए कभी तो मत रोना, तेरी गलियों में ना रखेंगे कदम। तुम इस तरह के गाने सुनो बेटा। If an IC engine consumes fuel at the rate of 1 gram per second and if the air fuel ratio for it is 20, the mass flow rate of exhaust gas. देखिए बेटा यहाँ पर जो आईसी इंजन है ना, मान लीजिए ये एक इंजन है, क्या है, एक इंजन है, क्या है बेटा, एक इंजन है, कंज्यूम कर रहा है fuel at the rate 1 gram per second. यहां पर 1 ग्राम पर सेकंड फ्यूल आ रहा है और जो एयर फ्यूल का रेशियो है वो 20 है, एयर फ्यूल रेशियो इज 20।
Air fuel ratio is 20, air fuel ratio is 20, fuel बेटा 1 है तो एयर कितना हो जाएगा 20, क्योंकि फ्यूल कितना है 1 ग्राम पर सेकेंड, तो एयर कितनी हो गई 1 ग्राम पर सेकेंड, यानी कि बेटा फ्यूल यहाँ पे आ रहा है 1 ग्राम पर सेकेंड, एयर आ रही है यहाँ पे कितना 20 ग्राम पर सेकेंड, कितनी आ रही है 20 ग्राम पर सेकेंड, तो निकलेगा बाहर कितना 21। सिंपल, एग्जॉस्ट में क्या जाएगा 21 जाएगा, खत्म, ठीक है ना। नेक्स्ट, हाँ बेटा BEML का एग्जाम तो इंग्लिश में ही होगा मुझे लग रहा है भाई, इंग्लिश में ही लेगा एग्जाम। अरे BEML का फुल फॉर्म ही है भाई, इंग्लिश में लेगा भाई, इंग्लिश में लेगा, BEML फुल फॉर्म ही उसका यही है। Okay, if C1 is the coefficient of speed fluctuation of flywheel, then the ratio of omega max by omega min will be. Yes Souvik, क्या बात है, दिल की बात तुमने छीन ली आज। ओके, तो क्या हो जाएगा omega max by omega min. बेटा omega no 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 no, omega max, देखिए भाइयों बहनों ध्यान से सुनिए, जब भी omega max by omega min पूछे, ऊपर प्लस नीचे माइनस, बताइए सही है कि नहीं है? मैं आपसे पूछना चाहता हूं, बताइए सही है कि नहीं है? Two plus C F upon two minus C F. अगर मैक्स होगा omega max by omega min, तो बेटा मैक्सिमम वैल्यू कब आती है जब हम जोड़ते हैं, मिनिमम वैल्यू कब आती है जब घटाते हैं। तो अगर मैक्सिमम पूछेगा तो ऊपर प्लस होगा, मिनिमम पूछेगा तो ऊपर माइनस होगा। मैक्सिमम ऊपर तो प्लस ऊपर, मिनिमम नीचे तो माइनस नीचे। तो two plus C F upon two minus C F, option D will be correct. Next, the process of cooling refrigerant in vapor compression refrigeration system known as subcooling, it is done before. नहीं बेटा, ब्लीचिंग विचिंग कुछ नहीं कराया हूँ, ये मैंने बोर्ड चेंज कर दिया है <laughs> उस वजह से रिफ्लेक्शन सही आ रहा है, पैनल चेंज हो गया उस वजह से रिफ्लेक्शन सही आ रहा है, ठीक है, अभी कल ही किया है उस वजह से सही आ रहा है। तो यहाँ पर बेटा सब कूलिंग हम किससे पहले करते हैं? सब कूलिंग जो होता है बेटा हम किससे पहले करते हैं?
<coughs> देखिए सब कूलिंग कैसे करते हैं, तो सब कूलिंग यहाँ पे कर रहे हैं, या आप यहाँ पे आए, देखिए यहाँ पर आपका सैचुरेटेड लिक्विड निकल रहा है। अगर आप चाहते हैं सब कूलिंग करना तो सब कूलिंग आप यहाँ तक आ जाइए, फिर यहाँ से आप थ्रॉटलिंग वॉल्व में डाल दीजिए। तो इससे पहले थ्रॉटलिंग वॉल्व से पहले आप सब कूलिंग करेंगे, यानी कि थ्रॉटलिंग से पहले आप क्या करेंगे, सब कूलिंग करेंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट, अबे आज के डेट में हो जाएगी क्या मतलब है, नवंबर में है मेरी, ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर को। अरे नहीं नहीं कुछ और बोल रहा हूँ, ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर को है बेटा, ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर को। A perfect gas having pressure P1 0.1 Newton per mm square, V1 0.18 meter cube, T1 20 degree Celsius, compressed to one tenth, compressed to one tenth of its volume in an isothermal process. The change in entropy is. नहीं बेटा, बोलने का लैंग्वेज मेरे चेंज नहीं हुआ है। वो एक कहावत कही गई है, जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तीन तैसी। तुम्हारी आ, तुम्हारी जो तुम्हारे जो कान होंगे ना, उनकी आदत हो गई उनको औ सुनने की, तो तुमको ये टेक्निकल लैंग्वेज थोड़ा सा औ वियर्ड लग रही है, क्योंकि तुम्हारे कानों को सुनाई दे रहा है औ, तो तुमको टेक्निकल लैंग्वेज थोड़ी सी वियर्ड लग रही है, ठीक है, इसलिए। चलिए बेटा इसका आंसर करते हैं। एक परफेक्ट गैस है, क्या पूछा है देखिए, चेंज इन एंट्रोपी किसमें, आइसोथर्मल प्रोसेस में। आइसोथर्मल प्रोसेस में बेटा चेंज इन एंट्रोपी क्या होगी बताइए। आइसोथर्मल प्रोसेस में चेंज इन एंट्रोपी क्या होती है, देखिए बेटा आइसोथर्मल प्रोसेस में जो हीट ट्रांसफर है वो क्या होता है, dQ बेटा क्या होता है, P1 V1 ln V2 by V1, finish. यही होता है कि नहीं होता है बताइए, यही होता है ना। अगर बेटा मैं dQ by T कर दूं तो क्या यही एंट्रोपी नहीं हो जाएगा? dQ by T करने से मुझे यहां भी T से डिवाइड करना पड़ेगा, क्या एंट्रोपी नहीं हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा। अब देखिए यहां पर कैसे निकालेंगे, ध्यान से समझिए। P1 V1, P1 बेटा क्या है, 0.1 न्यूटन पर mm स्क्वायर, यानी कि 0.1 मेगापास्कल। सो 0.1 मेगापास्कल को मैं लिखूंगा 0.1 इंटू टेन की पावर सिक्स मेगापास्कल है। अब ये पास्कल में आ गया, किसमें आ गया, पास्कल में आ गया। Now V1 बेटा कितना है, 0.18, कितना है, 0.18 ln ln V2 by V1, V2 बेटा कितना है बेटा, देखिए इस compress to one tenth of its original volume, यानी कि जो V2 है वो वन बाई टेन है किसका, V1 का। V2 है वन बाई टेन V1 का, यानी कि यानी कि V2 by V1 one by ten यानी कि पॉइंट वन है, तो ln लिख दूंगा पॉइंट वन डिवाइडेड बाय बेटा T, टी आइसोथर्मल है तो T1 बराबर T2 है, T1 बराबर T2 बराबर बराबर T, चाहे किसी भी T से डिवाइड कर, तो T कितना है 20 डिग्री सेल्सियस, 20 डिग्री सेल्सियस का मतलब हो जाएगा 293 केल्विन। सॉल्व करके देख लो आंसर बेटा कितना आ जाएगा, minus one forty one point four five. Minus क्यों आएगा? क्योंकि एल एन पॉइंट वन है, एल एन वन से कम है तो माइनस आएगा, वैसे भी कंप्रेशन का वर्क है तो माइनस ही आएगा, ठीक है ना। गुड, नेक्स्ट, चल भैया इसका आंसर कर। हाँ डियर, हाँ डियर, राजनाथ जी, राजनाथ जी आप गृहमंत्री, आप पूर्व काल में गृहमंत्री होकर भी ऐसी बातें कर रहे हैं कि सर BEML सरकारी है तो क्या मिलेगा, अच्छा दहेज अच्छा मिलेगा। <laughs> दहेज अगर अच्छा मिला ना बेटा, मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, सुन लो ध्यान से, बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना। अगर दहेज अच्छा मिलेगा तो किसी को भी चिपका दिया जाएगा तुम्हारे साथ, जाओ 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 ले जाओ, क्योंकि अक्सर हम आपत्तियों को ढोल और बाजे बजा के ले आते हैं। क्या ही मैं तुम्हें बोलूं अब, ठीक है। For irreversible process which relation is correct? अगर बेटा प्रोसेस इरिवर्सिबल है तो कौन सा रिलेशन करेक्ट है? जय माता दी भाई। अगर बेटा प्रोसेस इरिवर्सिबल है तो कौन सा करेक्ट है? प्रोसेस बेटा इरिवर्सिबल है, लॉस ऑफ एक्सर्जी, एक्सर्जी मतलब होता है बे useful work. Loss of exergy is directly proportional to the rate of entropy generation. किसी सिस्टम में एंट्रोपी का जनरेशन जितना ज्यादा होगा उसकी अवेलेबिलिटी उतनी कम होगी। Rate of exergy, loss of exergy यानी कि यूजफुल वर्क, अवेलेबल वर्क उतना कम होगा जितना ज्यादा available work, loss of exergy जितना ज्यादा होगी, एक्सर्जी का लॉस जितना ज्यादा होगा, वो क्यों होगा? क्योंकि एंट्रोपी का जनरेशन ज्यादा हो रहा है। जितना ज्यादा एंट्रोपी जनरेट होगी उतना ज्यादा इरिवर्सिबिलिटी, उतना ज्यादा एनर्जी का लॉस। तो loss of exergy is proportional to entropy generation. This one, option B is correct, option B is correct. No बेटा इन्वर्सली नहीं होगा, आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए जरा। लॉस ऑफ एक्सर्जी, समझ रहे हैं, एक्सर्जी का loss is directly proportional to rate of entropy generation. जरा क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। लॉ एक्सर्जी मतलब होता है यूजफुल वर्क, एक्सर्जी का लॉस, जितना ज्यादा एक्सर्जी लॉस होगी, क्यों? क्योंकि उतना ज्यादा एंट्रोपी जनरेशन होगा। एक्सर्जी का लॉस जितना ज्यादा, एंट्रोपी का जनरेशन उतना ही ज्यादा। एक्सर्जी का लॉस ही क्यों हो रहा है? एक्सर्जी का लॉस हो रहा है एंट्रोपी जनरेशन की वजह से। जितना ज्यादा एंट्रोपी जनरेशन उतना ज्यादा एक्सर्जी का लॉस।
एक्सर्जी उतनी कम, एक्सर्जी का लॉस उतना ज्यादा। ये लॉस की बात कर रहा है, एक्सर्जी की बात नहीं कर रहा है। एक्सर्जी कम होगी, एक्सर्जी का लॉस ज्यादा होगा, जितना ज्यादा एंट्रोपी जनरेशन होगा। ऑप्शन बी एग्जैक्टली करेक्ट है। ठीक है बेटा, चलिए नेक्स्ट आइए। नहीं बेटा, रेट ऑफ एंट्रोपी जनरेशन नहीं होता, it is proportional to entropy generation, it is not exactly equal to rate of entropy generation, it is proportional to entropy generation. Yes बेटा, I have checked the option, don't worry. Okay, fill in the blank with the correct option. Correct option के साथ ब्लैंक को फिल करिए। The amount of heat required to convert one unit of substance from its solid phase to its liquid phase without any change in its temperature is called dash of the substance. क्या बोलते हैं? सब्सटेंस की गुप्त ऊष्मा, यानी कि बोलते हैं लेटेंट हीट। क्या बोलते हैं? लेटेंट हीट। लेकिन कहां से कहां जा रहे हो? लेटेंट हीट किस चीज की है? अगर आइस से वाटर जा रहे हो तो लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग या फ्यूजन आप बोल सकते हैं। वाटर से अगर आप वेपर जा रहे हैं तो लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन बोल सकते हैं। वेपर से वाटर आ रहे हैं तो कंडेंसेशन बोल सकते हैं। ठीक है ना। तो क्या है यहाँ पे, क्या पूछा है? सॉलिड से लिक्विड, तो क्या बोलेंगे बेटा? Latent heat of fusion, option A. Again बेटा, I am again repeating, again I am repeating one thing, do not confuse with the term exergy. अगर यहां पे सिर्फ एक्सर्जी होता, इतना वर्ड होता, then it is inversely proportional. It is not exergy, it is loss of exergy. Again be sure about that. Confuse मत होना कि बाद में बोल दो कि नहीं सर हमने तो एक जगह देखा एक्सर्जी लिखा था। एक्सर्जी नहीं, this is loss of exergy. Next, yes yes, loss of exergy you can say it is kind of energy. बिल्कुल, एक्सर्जी, लॉस ऑफ एक्सर्जी जितनी ज्यादा, एनर्जी उतनी ज्यादा। For all substance the slope of sublimation and vaporization curves are either, पता है बेटा क्या जाएगा? पॉजिटिव। हर सब्सटेंस के लिए जो आपका कर्व है, सब्लिमेशन कर्व और वेपराइजेशन कर्व बेटा वो क्या होता है? आप इसको किस पे दिखाएंगे? पीटी डायग्राम पर। किस पे दिखाएंगे? पीटी डायग्राम पर आप इसको दिखाएंगे। ठीक है, आप इसको पीटी डायग्राम पर दिखाएंगे और ये ऐसा और ऐसा।
ये जो बेटा कर्व है ना, ये फ्यूजन कर्व है, ये आपका वेपराइजेशन कर्व है और ये आपका सब्लिमेशन कर्व है। यहाँ पे सॉलिड है, यहाँ पर लिक्विड है, यहाँ पर गैस है। लेकिन ये जो कर्व है वो सिर्फ वाटर के लिए है, बाकी ज्यादातर सब्सटेंस का जो फ्यूजन कर्व का स्लोप होता है वो भी पॉजिटिव ही होता है। तो एफ जो होता है वो मोस्ट ऑफ द सब्सटेंस का फ्यूजन कर्व पॉजिटिव होता है, वाटर का, कास्ट आयरन का, कुछ ऐसे हैं जिनका नेगेटिव होता है, बट मोस्टली का फ्यूजन कर्व, वेपराइजेशन कर्व और सब्लिमेशन कर्व पॉजिटिव ही होता है। अब एक बात और ध्यान रखिएगा, जो फ्यूजन कर्व होता है वो सिर्फ वाटर का नेगेटिव होता है, कास्ट आयरन का भी नेगेटिव हो जाता है, बट हम यहाँ पे सिर्फ वाटर की बात करें क्योंकि we are studying the properties of pure substance. लेकिन जो वेपराइजेशन और सब्लिमेशन कर्व है वो सारे सब्सटेंस का पॉजिटिव ही होता है, चाहे कोई भी सब्सटेंस हो सबका पॉजिटिव होता है, बस फर्क आता है सिर्फ फ्यूजन कर्व में, तो ये पॉजिटिव ही होता है। नेक्स्ट आइए, राजनाथ जी परेशान मत होइए, अभी हम हार्ड क्वेश्चन भी लेके आएंगे, हार्ड क्वेश्चन लेके आएंगे। अभी मैं क्वेश्चन इसलिए ज्यादा करा रहा हूँ क्योंकि अगर मैं हार्ड क्वेश्चन लेके आऊंगा तो एक घंटे की क्लास में आप दस क्वेश्चन ऊपर कर नहीं पाएंगे। तो at the end of the session आपको लगेगा सर क्या ही किया, दस ही क्वेश्चन तो किया। आप ये नहीं देखते कि क्वेश्चन का लेवल क्या है, आपको चाहिए नंबर ऑफ क्वांटिटी, आपको चाहिए। You are dealing with the first law, you are not dealing with the second law. Second law deals with the quality, first law deals with the quantity. The efficiency of an Otto cycle is 50% and gamma is 1.25. The value of compression ratio will be. Compression ratio की वैल्यू क्या है? बिल्कुल तीनों एक पॉइंट में आते हैं जो ट्रिपल पॉइंट है। बहुत बढ़िया, क्या बात है कुलदीप, बहुत बढ़िया। जिंदगी के अंतिम समय में भी, आखिरी क्षणों में भी, जब आपके पास अंतिम कुछ क्षण बचे हों, उस समय भी सही आंसर करना अपने आप में एक बहुत बड़ी कला है, बहुत बड़ी महारत है। ठीक है, the efficiency of an Otto cycle is 50%। Efficiency बेटा ऑटो साइकिल कितनी है? 50%, यानी कि थर्मल एफिशिएंसी 50% है। तो one minus one by R to the power gamma minus one, ये कितना है बेटा? 50%, यानी कि 0.5। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर one upon R to the power gamma minus one, ये कितना हो गया? वन माइनस पॉइंट फाइव यानी कि पॉइंट फाइव। अब इसको मैं उल्टा कर दे रहा हूँ, R upon gamma R to the power gamma minus one क्या हो गया? वन बाई पॉइंट फाइव यानी कि टू हो गया। R to the power gamma कितना है? One point four, one point five, one point one point two five है गामा, माइनस वन कितना हो गया? Point two five is equal to बेटा कितना आ गया? टू। तो आर क्या आ गया? टू की पावर फोर, टू की पावर फोर का मतलब सिक्सटीन, टू की पावर सिक्सटीन, टू की पावर फोर यानी कि सिक्सटीन, कितना आ जाएगा कंप्रेशन रेशियो? सिक्सटीन। अब आप बोलेंगे सर ऑटो साइकिल का कंप्रेशन रेशियो सिक्सटीन कैसे आ रहा है? दो रीजन। पहली बात तो ऑटो साइकिल का कंप्रेशन रेशियो सिक्सटीन आ रहा है, ऐसी ऐसा जो इंजन होगा उसमें भयंकर नॉकिंग होगी, और दूसरा ऑटो साइकिल जो है नॉकिंग भयंकर होगी, और दूसरी चीज दूसरी चीज इसका जो गामा की वैल्यू देखो, गामा की वैल्यू भी चेंज है, वन पॉइंट टू फाइव है, वन पॉइंट टू फाइव है। नेक्स्ट, चलो बेटा फटाफट आंसर करेंगे, लेट नहीं करेंगे। बोर और स्ट्रोक है सिक्स सिलेंडर इंजन का working on Otto cycle, 17 centimetre and 31 centimetre respectively. Total clearance volume is 9225 cc and then what is the compression ratio? Compression ratio क्या हो जाएगा बेटा? हमारी डेली क्लास का क्लास का टाइमिंग यही है, मंडे से फ्राइडे हमारी क्लास चलती है शाम को सात से आठ और सैटरडे संडे रात को नौ से दस। अगेन टेस्टबुक के ऐप को डाउनलोड करके आप टेस्टबुक की फ्री मास्टर क्लास को एंजॉय कर सकते हैं। रोज दोपहर में डेढ़ बजे, सुबह सवा नौ बजे भी होती है, बट वो कुछ दिन से अभी ऑफ चल रही है तो वो भी जल्दी रिज्यूम हो जाएगी। चलिए बच्चे इसका आंसर करेंगे सभी लोग, ठीक है। देखते हैं क्या आंसर आएगा। सेवन पॉइंट एट नहीं आएगा बेटा, it is not seven point eight, seven point eight नहीं आएगा। <coughs> देखिए कैसे निकालते हैं, देखिए कंप्रेशन रेशियो बेटा क्या होता है, V S plus V C by V C, V S plus V C by V C, ठीक है। अब देखिए वी एस निकाल लीजिए आप बेटा, वी एस निकाल लीजिए, वी एस कितना आ जाएगा, pi by four into D square. D कितना है बेटा, देखिए स्ट्रोक बोर कितना है आपका सेवनटीन और लेंथ कितनी है थर्टी वन, तो सेवनटीन का square pi by four D square into L. ये तो आ गया एक सिलेंडर का। कितने सिलेंडर हैं बेटा यहाँ पर, छह सिलेंडर हैं, तो छह से मल्टीप्लाई कर दीजिए। छह से मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल स्वेप्ट वॉल्यूम आ जाएगा। क्या आ जाएगा, टोटल स्वेप्ट वॉल्यूम। सो यहां पर अब वीएस आपको ये मिल गया, वीएस आपको ये मिल गया। अब आपको कंप्रेशन रेशियो निकालना है, VS plus VC by VC कर दीजिए। बेटा देखिए वीसी जो है वो टोटल दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, टोटल क्लियरेंस वॉल्यूम, यानी कि ये जो क्लियरेंस वॉल्यूम है वो छह वो सिलेंडर का मिला के है। तो अगर छह सिलेंडर का क्लियरेंस वॉल्यूम आप ले रहे हो तो छह सिलेंडर का स्वेप्ट ले लो, या तो अगर स्वेप्ट आप एक का निकाल रहे हो तो क्लियरेंस को छह से डिवाइड करके एक का क्लियरेंस निकाल लो, अगर छह का ले रहे हो तो छह वो का लो, अगर एक का ले रहे हो तो एक का ही लो। तो आप डिवाइड कर देना, यहां पर आपका आंसर आ जाएगा five point something, that is very close to five point four, that is very close to five point four, five point five seven, yes exactly, बिल्कुल स्वाभाविक, एग्जैक्टली आएगा five point five seven, that is very close to five point four. तो बिकॉज कि अगर आपको ऑप्शन डिस्क्रिमिनेट होते हैं, अगर ऑप्शंस में कोई डिस्क्रिपेंसी होती है, so you have to select the most appropriate answer. Critical radius of hollow cylinder is defined as, बताइए बेटा हॉलो सिलेंडर का क्रिटिकल रेडियस क्या होता है?
Outer radius which gives the maximum heat flow, outer radius which gives the minimum heat flow, inner radius which gives the maximum heat flow या inner radius which gives the minimum heat flow. तो बेटा हमेशा ध्यान रखिएगा, देखिए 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 देखिए, ये एक सिलेंडर है जिसकी मान लीजिए इनर रेडियस है R1, इनर रेडियस क्या है R1। अब आप इस पर क्या कर रहे हैं बेटा, इंसुलेशन लगाते जा रहे हैं, इंसुलेशन लगाते जा रहे हैं, इंसुलेशन लगाते जा रहे हैं। यहां पर आप इंसुलेट इसको करते जा रहे हैं, इंसुलेट करते जा रहे हैं, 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 करते जा रहे हैं। और आपने कहां तक इंसुलेशन किया, क्रिटिकल रेडियस तक। यानी कि जो क्रिटिकल रेडियस बनी वो कौन सी रेडियस बनी, आउटर रेडियस। तो ये पहली बात तो आउटर रेडियस होती है, ठीक है, आउटर रेडियस होती है जहां पर हीट ट्रांसफर मैक्सिमम हो जाता है, जहां पर हीट ट्रांसफर मैक्सिमम होता है। अगर किसी वायर की रेडियस, ध्यान से सुनना, अगर किसी वायर की रेडियस क्रिटिकल रेडियस से कम है, अगर किसी वायर वायर की रेडियस क्रिटिकल रेडियस से कम है और आप उस पर इंसुलेशन कर रहे हैं, तो इंसुलेशन करेंगे करेंगे पहले हीट लॉस ज्यादा होगा, हीट लॉस यानी कि हीट ट्रांसफर, हीट लॉस ज्यादा होगा। अगर वायर की उसके बाद धीरे हीट लॉस ज्यादा होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, क्रिटिकल रेडियस पर मैक्सिमम हो जाएगा, उसके बाद घटेगा। यानी कि अगर किसी वायर की रेडियस क्रिटिकल रेडियस से ज्यादा है और आप उस पर इंसुलेशन कर रहे हैं तो हीट ट्रांसफर यानी कि हीट लॉस होगा वो घटेगा, ठीक है, इसीलिए हम क्रिटिकल रेडियस पढ़ते हैं। Next, consider the following statement, MIG welding process uses. देखिए बेटा ऑप्शन यहां पर वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, one two three four, very good. MIG welding जो होता है बेटा, देखिए जो मिग वेल्डिंग होता है, आप इसके बारे में आपको दो तीन चीजें <coughs> बता देता हूं, ध्यान समझिएगा। एक तो जो बेटा मिग वेल्डिंग है, इसमें इलेक्ट्रोड कैसा यूज करते हैं, कंज्यूमेबल। कैसा इलेक्ट्रोड यूज करते हैं, कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड यूज करते हैं। कंज्यूमेबल जो इलेक्ट्रोड होता है उसको यूज करते हैं। और पोलैरिटी बेटा कौन सी यूज करते हैं, इसमें हम जो पोलैरिटी यूज करते हैं उसको हम करते हैं आरपीडीसी। आरपीडीसी यानी कि रॉड पॉजिटिव, याद रखने के लिए rod positive and direct current, यानी कि रिवर्स पोलैरिटी डायरेक्ट करंट, याद रखने के लिए रॉड पॉजिटिव यानी कि इलेक्ट्रोड पॉजिटिव, इलेक्ट्रोड पॉजिटिव होता है। अब अगर इलेक्ट्रोड पॉजिटिव होगी तो इलेक्ट्रोड पे हीट ज्यादा डेवलप होगी, इलेक्ट्रोड को एनोड बना दिया तो इलेक्ट्रोड पे हीट ज्यादा आएगी, अगर इलेक्ट्रोड पे हीट ज्यादा आएगी, आई स्क्वायर आर ना, इलेक्ट्रोड पे अगर हीट ज्यादा आएगी तो इलेक्ट्रोड जल्दी मेल्ट होगा। अब इलेक्ट्रोड जल्दी मेल्ट होगा, फील करो, अगर इलेक्ट्रोड जल्दी मेल्ट होगा तो एक ही जगह पे पूरा डिपॉजिट हो जाएगा, तो उस डिपॉजिशन, अगर वो डिपॉजिट एक ही जगह पे हो जाएगा तो वेल्ड प्रॉपर नहीं होगा। तो उस अचानक जो डिपोजिशन उसका बढ़ रहा है इलेक्ट्रोड का, उसको बचाने के लिए आपको वेल्डिंग स्पीड फास्ट रखनी पड़ेगी कि एक ही जगह पर पूरा डिपॉजिट ना हो जाए। तो वेल्ड की स्पीड क्या होगी बेटा, फास्टर होगी। वेल्ड जो होगा, वेल्ड की स्पीड जो होगी वो फास्टर होगी, बहुत ज़्यादा फास्टर होगी वेल्ड की स्पीड। इसमें आप हीलियम, नियॉन या आर्गन ऐसा कुछ इनर्ट गैस भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। डीसी सप्लाई आप यूज करेंगे, कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड यूज करेंगे, वेल्डिंग स्पीड फास्टर होगी, ठीक है। हीलियम, आर्गन ये सब आप यूज कर सकते हैं और कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड और आरपीडीसी पोलैरिटी आप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर बेटा ऑप्शन जो आएगा वो आपका वन एंड थ्री आ जाएगा। नेक्स्ट बताए बेटा, what is the value of Poisson's ratio for which the shear modulus is equal to bulk modulus? Poisson ratio की वो वैल्यू बताइए जिस पर शेयर मॉडुलस जो होगा वो बल्क मॉडुलस के बराबर हो जाएगा। तो सिंपल सी बात है बेटा, E is equal to होता है two G one plus mu is equal to three K, E is equal to two G one plus mu is equal to three K one minus two mu, ठीक है। यहां से सॉल्व करना है आपको और आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको क्या बोला है कि जिसपे शेयर मॉडुलस जो होगा वो बल्क मॉडुलस की इक्वल हो जाए, यानी कि जी बराबर क्या हो जाए, के हो जाए। बस यहाँ से आपको म्यू की वैल्यू निकाल लीजिए, म्यू की वैल्यू आपको मिल जाएगी पॉइंट वन टू फाइव यानी कि one by eight, three K one minus two mu और two G one plus mu. तो यहाँ से बेटा म्यू की वैल्यू निकाल लीजिए, जी और के बराबर है क्योंकि किस वैल्यू पर बल्क मॉडुलस जो होगा वो शेयर मॉडुलस यानी कि जी के बराबर हो जाएगा। तो बस यहाँ जी और के कट गया, टू बराबर two one plus mu, three one minus two mu हो गया। तो म्यू की वैल्यू निकाल लीजिए, पॉइंट वन टू फाइव आ जाएगी यानी कि वन बाई एट आ जाएगा, ठीक है। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The property of material by virtue of which it can be beaten or rolled into plates या शीट्स या स्लैब्स या स्ट्रिप्स, क्या बोलते हैं इसे, मैलेबिलिटी। क्या बोलते हैं बेटा, मैलेबिलिटी, आघात वर्धनीयता। आघात वर्धनीयता यानी कि आप इस पे आघात कर रहे हैं और इसमें वर्धन हो रहा है, बढ़ रहा है, आघात की वजह से बढ़ रहा है, आघात वर्धनीयता यानी कि मैलेबिलिटी। चलिए इसको मैच करिए।
हो जाएगा प्रकाश जी, अभी तो सीबीटी टू का प्रैक्टिस सेशन अभी हमारा यहाँ पर यूट्यूब पर चालू है, सैटरडे अभी हम कर रहे हैं, इस सैटरडे भी करेंगे, ठीक है। बाकी हम आ, बाकी तो हमारा अभी तो सैटरडे ही हो रहा है। और अगर आपको प्रैक्टिस डिटेल में करना है बेटा तो हमारा अभी बैच हुआ है, सीबीटी टू का बैच है, आप उसको ले सकते हैं अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं क्वेश्चन की डेली तो, ठीक है। अभी यूट्यूब पर फिलहाल बेटा शनिवार को हमारा सीबीटी टू का जो कोर्स है, अब यानी कि जो लेक्चर है वो आ रहा है। तो आइडियल फ्लूइड बेटा वो होता है जिसकी विस्कोसिटी जीरो होती है, और न्यूटोनियन फ्लूइड वो होता है जिसकी विस्कोसिटी जो होती है वो चेंज नहीं होती रेट ऑफ डिफॉर्मेशन के साथ। म्यू बाय रो अगर आप बात करेंगे तो ये हो जाएगा काइनेमेटिक विस्कोसिटी। और वाटर इन ग्लास ट्यूब, अगर वाटर ग्लास ट्यूब में है तो वाटर में एडहेसिव फोर्स डोमिनेट करेगा, तो वाटर का जो लेवल होगा ग्लास ट्यूब में वो राइज हो जाएगा, वाटर ग्लास ट्यूब से चिपक जाएगा और उसके ऊपर राइज करना स्टार्ट कर देगा, तो क्या हो जाएगा, कैपिलरी का राइज हो जाएगा। तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो बेटा ऑप्शन आपका टू वन और फाइव सिक्स आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। Change in enthalpy for a small temperature change for an ideal gas is expressed by the relation. बेटा अगर आप स्मॉल टेम्परेचर चेंज कर रहे हैं, एंथैल्पी का चेंज कर रहे हैं, for a small change in enthalpy for a small temperature change for an ideal gas is expressed as, तो डेल्टा एच क्या होता है, M C P D T, M C P D T. हालांकि यहाँ पर ये एक्सप्रेशन थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, डेल्टा कैपिटल एच है बेटा तो ये M C P D T होगा, अगर ये कैपिटल एच है तो क्या आ जाएगा, M C P D T, ठीक है ना। स्मॉल एच है तो C P D T. Tushar ji इसका नाम है गोलमाल फोर, गोलमाल फोर। बेटा हम हम लोग लगा रहे हैं, हम लोग का टाइम है लगाने का, तुम लोग का टाइम, तुम लोग मतलब जो है अब तुम लोग का वो टाइम है कि तुम लोग एक तरह से अगर देखो तो मतलब तीर्थ स्थल करो <laughs> तीर्थ स्थल करो, धार्मिक सभाओं को अटेंड करो, प्रवचन सुनो बाबा बाबा लोगों के। अब हम लोग का टाइम है लगाने का, तो हम लोग लगा रहे हैं, तुम लोग क्या ही करोगे लगा के, प्रवचन सुनो, तीर्थ स्थल करो, ये सब करो यार, क्या करोगे। इन मैनोमीटर, बेटा ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको लगेगा बहुत छोटा है लेकिन ध्यान से सुनना। एक मैनोमीटर में the tube should contain a liquid whose specific gravity is dash the specific gravity of the liquid whose pressure is to be measured.
बेटा ध्यान से सुनिए, अगर आप यूट्यूब मैनोमीटर यूज कर रहे हैं बेटा, अगर बेटा अगर आप यूट्यूब मैनोमीटर कर, यूज कर रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा, तो जिस फ्लूइड की जिस फ्लूइड का प्रेशर आपको नापना है उस फ्लूइड की जो डेंसिटी है वो मैनोमेट्रिक फ्लूइड से अगर कम है, यानी कि जो मैनोमेट्रिक फ्लूइड है उसकी डेंसिटी उस फ्लूइड से ज्यादा है जिसका प्रेशर आपको मेजर करना है, तो यूट्यूब मैनोमीटर आप सिंपल फॉर्म में यूज कर रहे हैं। लेकिन अगर मैनोमेट्रिक फ्लूइड की डेंसिटी कम है उस फ्लूइड से जिसका प्रेशर आप नाप रहे हैं, यानी कि जिसका प्रेशर नाप रहे हैं वो ज्यादा डेंस है और मैनोमेट्रिक फ्लूइड कम डेंस है, तो यूट्यूब मैनोमीटर को आप इन्वर्टेड यूज करेंगे। इन्वर्टेड मैनोमीटर आप कब यूज करते हैं? जब जो मैनोमेट्रिक फ्लूइड है उसकी डेंसिटी जिसकी जिसका प्रेशर आप नाम रहे नाप रहे हो जिस फ्लूइड का, उससे कम है, ठीक है ना। तो यहां पर क्या आ जाएगा? ग्रेटर देन, क्या आ जाएगा? Greater than. Manometer simple manometer है तो मैनोमेट्रिक फ्लूइड की डेंसिटी ज्यादा होगी जिसका आप प्रेशर नाप रहे हैं उससे, ठीक है। चलिए, तो यस आप इन्वर्टेड फॉर्म में बेटा यूज करेंगे, ठीक है। आइए नेक्स्ट। अच्छा, यहाँ पे क्वेश्चन हमारे खत्म हो गए। चलिए, तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का सेशन में आने के लिए। और बेटा यहाँ पर देखिए आप, तो यहाँ पर आ, अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको मेरा टेलीग्राम का चैनल मिल जाएगा। इसी वीडियो के नीचे आप देखिए ध्यान से, तो आपको मेरा Telegram channel Rahul sir Telegram channel आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो आप इस टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं बेटा, और आपको यहाँ पर क्लास की पीडीएफ वगैरह सब अभी मिल जाएंगी, क्लास की पीडीएफ आपको अभी मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पर आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ से आपको क्लास की पीडीएफ मिल जाएगी। और अगर आप चाहते हैं सीबीटी टू की तैयारी करना या ae JE Mechanical का भी हमारा बिल्कुल फ्रेश बैच स्टार्ट होने वाला है, एकदम नया बैच, एक नवंबर से बिल्कुल नया बैच स्टार्ट हो रहा है ae JE Mechanical का, जिसमें आप इंडिया के सारे एई और सारे जेई के एग्जाम, मैकेनिकल का कोई भी एग्जाम हो, चाहे जेई का चाहे एई का, सारा सिलेबस आप ए टू जेड कवर कर सकते हैं, जिसमें कोई भी सब्जेक्ट आपका मैकेनिकल का हो हम सारे सब्जेक्ट आपके कवर करेंगे, चाहे वो एक भी एग्जाम में आता हो तब भी हम वो कवर करेंगे, ठीक है। तो बेटा यहाँ पर ae JE Mechanical का कोर्स अगर आपको लेना है तो आप इस पर जा सकते हैं, और आप यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे, इस कोर्स पर क्लिक क्लिक करेंगे, देखिए आपको सफलता ae JE वाला मैकेनिकल का फाउंडेशन लाइव बैच मिल जाएगा। एक नवंबर से स्टार्ट हो रहा है। तो यहाँ पर आपको पे नाउ करना है, चेंज प्लान करना है, आप चाहे तो बारह महीने का, छह महीने का, मतलब जो भी आप चाहे चौबीस महीने का ले सकते हैं। तो छह महीने का अगर आप कोर्स लेते हैं बेटा तो ae JE का कोर्स आपको मिलेगा छह महीने, प्रीवियस ईयर के पेपर की बुक मिलेगी आपको, और चार हजार सात सौ उनहत्तर रुपए का मिल रहा है, बट आपको इतना नहीं पे करना है, आपको थोड़ा सा डिस्काउंट और यहाँ पर मिल जाएगा। देखिए आ जाए इधर भाई, ठीक है, आपको थोड़ा सा डिस्काउंट बेटा और मिल जाएगा। आपको बस यहाँ पर कोड लगाना है RMISHRA, देखिए ध्यान से, यहाँ पर आपको RMISHRA कोड लगाना है। कल का भी क्लास का टाइमिंग यही रहेगा। तो मास्टर क्लास डेली अटेंड करिए, testbook के ऐप को डाउनलोड करिए, वहाँ पे मास्टर क्लास को अटेंड डेली अटेंड करिए रोज दोपहर में डेढ़ बजे, तो वहाँ पे आपको बहुत सारे क्वेश्चन वहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है बेटा। तो आप जैसे ये कोड लगाएंगे आपको ये पूरा कोर्स देखिए फोर फोर टू सिक्स में अवेलेबल हो जाएगा, और यहाँ पे आप अपनी तैयारी को अच्छे से कर सकते हैं।
अरे कुलदीप तुम तो नाराज हो गए बाबू, बाबू काहे नाराज हो गए? हाँ सोना काहे नाराज हो गए बच्चा? टेंशन ना लो, आराम से रहो, खुश रहो, ठीक है, मुस्कुराते रहो। Thank you so much, good day, take care, bye bye guys, good night, शुभ रात्रि एंड शब्बा खैर, लव you all. <laughs>